Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. Rajasthan GK के वन लाइनर क्वेश्चंस हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। पहला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय agent to governor general in Rajputana George Patrick Lawrence था। ठीक है, पहला क्वेश्चन तो यही बनता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय एजेंट टू गवर्नर जनरल कौन था, तो जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस था। इसी दौरान 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को किन अंग्रेज अफसरों की हत्या कोटा में राजकीय विद्रोही सेना ने की थी? ये क्वेश्चन बहुत फेमस है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का और काफ़ी बार पूछा गया है। तो कोटा में जिन की हत्या हुई थी वो थे मेजर बर्टन और डॉक्टर सैडलर और कोटम। इनकी हत्या कर दी थी कोटा में राजकीय विद्रोही सेना ने। कब की थी? 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को। डेट भी आपको याद रखनी है। अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के समय धौलपुर का शासक कौन था? धौलपुर के शासक थे भगवंत सिंह। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय धौलपुर के शासक भगवंत सिंह थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय करौली का शासक कौन था? तो करौली के शासक मदनपाल थे। जब कोटा के जो राजा थे उनको बंदी बना लिया था बाकी जनता ने, तो करौली के ही शासक थे मदनपाल, जिन्होंने अपनी सेना भेजी थी कोटा के राजा को छुड़ाने के लिए। अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के समय बांसवाड़ा का शासक कौन था? बांसवाड़ा का शासक लक्ष्मण सिंह, लक्ष्मण सिंह था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय कोटा का शासक कौन था? तो कोटा के शासक थे राम सिंह द्वितीय, जिनको बंदी बना लिया था कोटा की जनता ने, और कैप्टन बर्टन, मेजर बर्टन और डॉक्टर सैडलर और कोटम, कोटम की हत्या कर दी थी, जो कि हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था। ये आपको याद रखना है। तो राम सिंह द्वितीय को छुड़ाया किसने था? करौली के शासक थे मदन पाल, उन्होंने अपनी सेना भेजी थी। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। अठारह सौ सत्तावन विद्रोह में आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत ने किस देवी का स्मरण करके अंग्रेजी व जोधपुर राज्य की संयुक्त सेना को पराजित किया? करेक्ट आंसर होगा सुगाली माता। क्वेश्चन ये भी आता है कि चौवन हाथ वाली देवी किसे कहते हैं? तो चौवन हाथ वाली देवी और दस सिर वाली देवी कहा जाता है सुगाली माता को। सुगाली माता आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह की कुलदेवी हैं। आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह की। अभी इनकी मूर्ति कहाँ रखी है? बांगड़ संग्रहालय पाली में इनकी मूर्ति अभी सुरक्षित रखी हुई है। तीन जून अठारह सौ सत्तावन को नीमच छावनी मध्य प्रदेश के सैनिक विद्रोह कर दिल्ली की ओर चले तो रास्ते में देवली छावनी गए। देवली छावनी कहाँ पर है? टोंक में। इस समय देवली का नवाब कौन था? वजीरुद्दौला, ईसाई राजा था ये वजीरुद्दौला, ये देवली का नवाब था अठारह सौ सत्तावन, तीन जून अठारह सौ सत्तावन के समय।
अगला क्वेश्चन है, एरनपुरा छावनी पाली के सैनिकों ने चलो दिल्ली मारो फिरंगी के नारे के साथ बगावत कब की? 21 अगस्त 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को चलो दिल्ली मारो फिरंगी के नारे के साथ एरनपुरा छावनी के सैनिकों ने बगावत की। ये क्वेश्चन पटवारी में आया हुआ है कि चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा किस छावनी के सैनिकों ने दिया, तो एरनपुरा छावनी करेक्ट आंसर था वहां पर। इंपॉर्टेंट है, डेट भी पूछी जा सकती है, 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कंपनी अधिकारी मेजर बर्टन व इनके पुत्र फ्रैंक व ऑर्थर, डॉक्टर सैडलर व कोटम की हत्या कहाँ की गई? फर्स्ट क्वेश्चन ही था, कोटा में मेजर बर्टन की हत्या कर दी गई थी। कब की गई थी? 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को, 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को। मारवाड़ के पॉलिटिकल एजेंट मॉक मैसन की हत्या किस स्थान पर की गई? तो आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह की सेना के साथ जब इनका युद्ध हुआ था, जोधपुर की सेना का और एजेंट मॉक मैसन का, तो वहां पर आउवा पाली में मॉक मैसन की हत्या कर दी गई थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, चेलावास का युद्ध कब हुआ? 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को चेलावास का युद्ध हुआ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चेलावास का युद्ध, बिथोड़ा का युद्ध, ठीक है, वो भी आएगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कंपनी अधिकारी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय आउवा पाली के ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत को सलूम्बर के केसरी सिंह तथा जोध सिंह ने शरण दी। जोध सिंह का संबंध किस स्थान से है? तो कोठारिया राजसमंद से है जोध सिंह का संबंध। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्जाम में पूछा जाता है कि ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत को शरण किसने दी? सलूम्बर के केसरी सिंह तथा जोध सिंह ने शरण दी थी। जोध सिंह का संबंध है कोठारिया राजसमंद से। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का पहला विद्रोह कब शुरू हुआ? 28 मई अठारह सौ सत्तावन को पहला विद्रोह शुरू हुआ और कहाँ से हुआ था? नसीराबाद अजमेर से। नसीराबाद अजमेर से पहला विद्रोह शुरू हुआ था 28 मई अठारह सौ सत्तावन को। अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के समय अंग्रेजों द्वारा स्थापित राजस्थान में छह छावनियां थीं। तो कोटा राज्य में अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? कोटा जो आंदोलन था वहां पर नेतृत्व किया था लाला जयदयाल और मेहराब खां। दो नाम याद रखने हैं। कोटा में जो क्रांति हुई थी अठारह सौ सत्तावन की, वो लाला जयदयाल और मेहराब खां के नेतृत्व में हुई थी। अभय सिंह चिमन सिंह का संबंध खोखरी गांव से है। इनका प्रमुख स्थान भाकर ढाणा था। तो डूंगजी व जवाहर जी का संबंध किस स्थान से है? इन दोनों का संबंध सीकर से है। ये वहां पर लोक देवता की तरह पूजे भी जाते हैं। अभय सिंह चिमन सिंह का संबंध खोखरी गांव से है।
राजस्थान का वह शासक जो अपनी सेना के साथ अठारह सौ सत्तावन विद्रोह में अंग्रेजों की सहायता हेतु राजस्थान से बाहर तक गया था, तो ऐसे शासक कौन थे? बीकानेर के शासक सरदार सिंह थे। ये अपनी सेना के साथ अंग्रेजों की सहायता हेतु राजस्थान से बाहर तक गए थे। ब्रिटिश राज में राजपूताना के प्रथम एजीजी कौन था? प्रथम एजीजी था डेविड ऑक्टरलोनी। लेकिन अगर क्वेश्चन आए अठारह सौ सत्तावन के टाइम पर कौन था, तो वो था जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस। दोनों आपको याद रखने हैं। एजीजी पैट्रिक लॉरेंस की सेना को 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को क्रांतिकारियों ने आउवा पाली के निकट चेलावास नामक स्थान पर परास्त किया। इसमें क्रांतिकारियों ने मारवाड़ के पीए मैकमोसन का सिर धड़ से अलग कर आउवा के किले पर टांग दिया। इनका नेतृत्व करता था ठाकुर कुशाल सिंह चंपावत। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दें चैनल को। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय उदयपुर का पॉलिटिकल एजेंट कौन था? तो उदयपुर का जो पॉलिटिकल एजेंट था वो था मेजर सावर्स। जोधपुर का पॉलिटिकल एजेंट था मैकमोसन, जिसकी हत्या कर दी गई थी चेलावास के युद्ध में। कोटा का पॉलिटिकल एजेंट था बर्टन, जिसकी हत्या कर दी थी किन्होंने? कोटा की प्रजा ने। जयपुर का पॉलिटिकल एजेंट था कर्नल ईडन। ठीक है, चारों पांचों नाम आपको याद रखने हैं। उदयपुर का मेजर सावर्स, जोधपुर का मैकमोसन, कोटा का बर्टन, जयपुर का ईडन और भरतपुर का था मॉरिसन। भरतपुर का कौन था? मॉरिसन। एक बार और रिपीट करेंगे। उदयपुर का मेजर सावर्स, जोधपुर का मैकमोसन, कोटा का बर्टन, जयपुर का ईडन और भरतपुर का मॉरिसन। जोधपुर महाराजा तख्त सिंह ने किस किलेदार को बिथौड़ा युद्ध, बिथौड़ा का युद्ध कब हुआ था? 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को। और 18 सितंबर को कौन सा हुआ? चेलावास का युद्ध। दोनों आपको याद रखने हैं। तो 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को बिथौड़ा युद्ध में किसे क्रांतिकारियों ने मौत के घाट उतार दिया था? सेनापति ओनाड़ सिंह को मौत के घाट उतार दिया था। अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के समय जोधपुर महाराज तख्त सिंह ने किसके नेतृत्व में अजमेर सेना भेजी? तो कुशल राज सिंह भी के नेतृत्व में सेना भेजी थी। क्वेश्चन ये भी आता है कि जोधपुर के महाराज कौन थे अठारह सौ सत्तावन के समय? तो वो थे तख्त सिंह। नाम याद रखना है, तख्त सिंह जोधपुर के महाराज थे उस टाइम। अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के दौरान मेजर बर्टन तथा उसके दो पुत्र व दो डॉक्टर किस विद्रोह में मारे गए? कोटा विद्रोह में। किसने नेतृत्व किया था कोटा विद्रोह का? लाला जयदयाल और मेहराब खान ने। लाला जयदयाल और मेहराब खान ने। कब हुआ था ये? बर्टन कब मारा गया था? पंद्रह अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को। ये भी आपको याद रखना है। अठारह सौ सत्तावन स्वतंत्रता संग्राम में कोटा महाराज की सहायता के लिए किस राज्य ने सैनिक सहायता भेजी? तो जब जब से मैं पढ़ा रहा हूँ तब से ही बता रहा हूँ आपको, करौली के शासक ने। कोटा के महाराज कौन थे उस समय? उस समय राम सिंह द्वितीय थे। तो राम सिंह द्वितीय को जब बंदी बना लिया था कोटा की प्रजा ने, तो इनको छुड़ाने के लिए करौली के शासक मदनपाल ने अपनी सेना भेजी थी।
अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के प्रति मेवाड़ महाराणा की क्या नीति थी? अंग्रेजों का सहयोग करना, ये मेवाड़ के महाराणा की उस समय नीति थी। राजस्थान में 28 मई अठारह सौ सत्तावन को पहला विद्रोह नसीराबाद अजमेर से शुरू हुआ। तो राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन में क्रांति का केंद्र कौन सा नहीं रहा? जयपुर क्रांति का केंद्र नहीं रहा था। देखो पहला विद्रोह कहाँ हुआ? नसीराबाद अजमेर में। कब हुआ? 28 मई अठारह सौ सत्तावन को। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के प्रमुख केंद्र कौन से थे राजस्थान में? आउवा और कोटा, ये दो प्रमुख केंद्र थे। एक क्वेश्चन ये भी आता है बहुत इंपॉर्टेंट कि अठारह सौ सत्तावन विद्रोह का प्रतीक चिन्ह क्या था? तो कमल का फूल और रोटी चपाती, ये प्रतीक चिन्ह थे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के दौरान लिखित पुस्तक माझा प्रवास के लेखक कौन थे? विष्णु भट्ट गोडसे ने माझा प्रवास लिखी थी। राजस्थान में ब्रिटिश सरकार का संधि के अंतर्गत आधिपत्य कब स्थापित हुआ? तो अठारह सौ सत्रह अठारह में ब्रिटिश सरकार का संधि के अंतर्गत आधिपत्य स्थापित हुआ था। भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में जो भोजन सामग्री क्रांतिकारी संदेश के साथ गाँव में वितरित की जाती थी वो थी रोटी और चपाती। इसके अलावा कमल का फूल भी प्रतीक चिन्ह था, कमल का फूल। भारतीय सैनिकों ने प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत किस स्थान से की? तो मेरठ छावनी 10 मई अठारह सौ सत्तावन से प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत की थी। शेखावटी ब्रिगेडियर की स्थापना की गई 1835 में। 1835 में शेखावटी ब्रिगेडियर की स्थापना की गई थी। अंग्रेजों ने 1838 में झाला मदन सिंह के लिए कोटा राज्य का विभाजन कर एक नए राज्य की स्थापना की, वह था झालावाड़। झाला मदन सिंह ने कोटा का विभाजन कर 1838 में झालावाड़ राज्य की स्थापना की थी। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दें चैनल को। राज्यों की विलय नीति के तहत सबसे पहले किस राज्य को अंग्रेजी राज्य में मिलाया गया था? तो सतारा महाराष्ट्र को सबसे पहले अंग्रेजी राज्य में मिला दिया गया था। किस नीति के तहत? विलय नीति के तहत। इतिहास में तात्या टोपे को फांसी देना ब्रिटिश सरकार का अपराध समझा जाएगा और आने वाली पीढ़ी पूछेगी कि सजा के लिए किसने स्वीकृति दी है। कथन किसका है? यह कथन कैप्टन सावर्स का है और कहाँ के पॉलिटिकल एजेंट थे? उदयपुर के। ठीक है, तो याद रखना है आपको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है एग्जाम में। बिथौड़ा तथा चेलावास नामक स्थान का संबंध है अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से। देखो बिथौड़ा का युद्ध तो हुआ था 8 सितंबर को और चेलावास का युद्ध हुआ था 18 सितंबर को। दोनों युद्ध हुए थे आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह से। 8 सितंबर वाले में जोधपुर का ओनाड सिंह मारा गया था और 18 सितंबर वाले में मौकमेसन मारा गया था।